देहरादून के तिलक रोड स्थित स्वामी श्रद्धानंद बाल वनिता आश्रम को 100 साल पूरे हो गए हैं। निराश्रित बच्चों के लिए 1924 में इस वनिताश्रम की स्थापना की गई थी। तिलक रोड में मौजूदा स्थान पर 16 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने बाल वनिता आश्रम के भवन की आधारशिला रखी थी। बाल वनिताश्रम का संचालन आर्य समाज धामावाला की ओर से किया जाता है। आर्य समाज ने बाल वनिताश्रम के शताब्दी वर्ष और स्वामी दयानंद सरस्वती के द्विशताब्दी जन्मोत्सव के उपलक्ष्य में दो दिवसीय समारोह का आयोजन किया। इसमें आर्य समाज से जुड़े विद्वानों और अन्य प्रमुख लोगों ने भागीदारी की। वनिताश्रम परिसर में आयोजित दो दिवसीय समारोह के दौरान धर्मांतरण, राष्ट्रीय सुरक्षा, शिक्षा, आर्य समाज के योगदान, विज्ञान समेत अनेक विषयों पर व्यापक चर्चा हुई।